Hello everyone, welcome to my channel. I hope कि आप सब ठीक होंगे। तो आज की हमारी इस वीडियो में हम करेंगे घनानंद का जीवन परिचय। देखिए, hindisahitya के प्रमुख कवि थे घनानंद, जो कि रीतिकाल के और रीतिमुक्त काव्यधारा के प्रमुख कवि थे ये। मतलब जो रीतिकाल था उसके उस, उसके जब आगे हम उसको डिवाइड करते हैं तो रीतिमुक्त, रीतिबंध और रीति साथ सिद्ध, इतने मतलब ये तीन उसके क्लासिफिकेशन होते हैं। तो उन्हीं में से रीतिमुक्त काव्यधारा के कवि थे और जो ये घनानंद थे बहुत ही प्रमुख कवि थे। यदि हम बात करें इनके जन्म की, तो इनका जन्म 1673 में हुआ था। जो रीतिकाल के प्रतिनिधि कवि घनानंद जो थे वो दिल्ली के बादशाह मोहम्मद शाह के मीर मुंशी थे। मतलब जो घनानंद जी थे वो दिल्ली के जो बादशाह थे मोहम्मद शाह, उनके ये मुंशी थे। इसके बाद देखिए, यदि हम देखें तो जन्म कब हुआ है, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भी इसमें डिफरेंस है, कहीं पे कुछ दिया गया है, कहीं पे कुछ दिया गया है। तो देखिए यहाँ पे बताया गया कि संवत सत्रह सौ छियालीस को इनका जन्म हुआ था दिल्ली में, और इनकी एक प्रेमिका थी जिसका नाम था सुजान। इसके अलावा यदि हम बात करें इनकी रचनाओं की तो सुजान हित, सुजान हित प्रबंध, वियोग बेला, इश्कलता, ये इनकी रचनाएँ थी। मृत्यु देखिए 1817 संवत में बताई गई है। ये यहाँ पे ईस्वी में है और ये यहाँ पे संवत में दिया गया है। देखिए यदि हम इन शॉर्ट में मैं आपको थोड़ा डीपली बताती हूँ। देखिए कि जन्म तिथि इनकी क्या है, संवत 1746 में इनका जन्म हुआ था दिल्ली में। और ये किस पद पर काम करते थे, तो ये मीर मुंशी के पद पर ये काम करते थे। यदि हम बात करें इनकी रचनाओं की तो देखिए सुजान हित, सुजान हित प्रबंध, वियोग बेला, इश्कलता और सुजान विनोद इनकी रचनाएँ थी। जो प्रेमिका का नाम था वो था सुजान। मृत्यु इनकी संवत अठारह सौ सतारह, सॉरी, सत्रह में बताई गई है, 1817 में। देखिए बात करें हम इनकी पारिवारिक जीवन की, तो कहा जाता है कि सुजान नाम की एक स्त्री से इनका टूट प्रेम था। उसी के कारण घनानंद बादशाह के दरबार में बेअदबी कर बैठे, जिससे नाराज होकर बादशाह ने उन्हें निकाल दिया। साथ ही घनानंद को सुजान की बेवफाई ने भी दुखी और निराश किया। देखिए जो बादशाह थे उनके दरबार में एक मतलब नाचने वाली जो होती थी उस टाइप की एक लेडीज थी सुजान, मतलब एक लड़की थी सुजान जो कि बहुत ही सुंदर थी। तो मतलब जो ये मतलब ये मुंशी थे तो वहाँ पे दरबार में जाते थे, तो इनको वहाँ सुजान नाम की इस स्त्री से प्रेम हो जाता है।
लेकिन ये मतलब एक तरफा ये प्यार उनसे करते थे। तो एक बार ये बदतमीजी कर बैठे थे दरबार में सुजान के साथ। तो इसी बात से जो बादशाह थे वो इनसे नाराज़ हो जाते हैं और उनको अपने दरबार से निकाल देते हैं। तो जब इनको निकाला जाता है तो ये उस टाइम सुजान से कहते हैं कि मैं तेरे से बहुत ज़्यादा प्रेम करता हूँ, तो भी मेरे साथ चल, हम कहीं दूर जाके अपनी दुनिया बसाएँगे। ये मतलब बहुत सारी ऐसी बातें होती हैं, लेकिन वो सुजान की तरफ़ से ऐसा कुछ नहीं था, वो इससे प्रेम नहीं करती थी। इसी वजह से उसने इसके साथ आने के लिए मना कर दिया, जिसकी वजह से जो घनानंद थे वो बेवफाई का दुख लेकर बहुत ही निराश होते हैं। ये थी सुजान, जो कि बहुत ही सुंदर सुंदर एक लड़की थी। उसके बाद देखिए ये वृंदावन चले गए थे, वहाँ पे इन्होंने निम्बार्क संप्रदाय में दीक्षित होकर भक्त के रूप में जीवन यापन करने लगे। मतलब ये वियोग टाइप ये कर रहे थे, ये परेशान हो गए थे, इनको बहुत ज़्यादा दुख मिला कि जो उन्होंने चाहा वो इनको नहीं मिल पाई, इसी वजह से ये अपना जीवन यापन एक भक्त के रूप में करने लगे। परंतु वे सुजान को भूल नहीं पाए और अपनी रचनाओं में सुजान के नाम का प्रतीकात्मक प्रयोग करते हुए काव्य रचना करते रहे। मतलब कि हर एक आपकी रचना मैंने आपको अभी स्टार्टिंग में बताई थी, देख आपने देखा भी होगा किन की रचनाओं में जो रचनाओं के जो नाम है वो सुजान नाम से ही है। देखिए मैंने आपको दिखाया था अभी, जैसे कि सुजान हित सु, सुजान हित प्रबंध, सुजान विनोद, इश्कलता, वियोग बेला, मतलब सारा वही प्रेम से रिलेटेड उन्होंने लिखा है। इसके अलावा देखिए यदि हम बात करें इनकी काव्य विशेषताओं की, तो देखिए कविता में प्रेम की पीड़ा है जो कि इन्होंने अनुभव की थी, वही इनके काव्य में हमको देखने को मिलती है। इसके अलावा देखिए रचनाओं में प्रेम का अत्यंत गंभीर, निर्मल, आवेगमय और व्याकुल कर देने वाला उदात्त रूप इन्होंने प्रस्तुत किया है अपनी रचनाओं में। बहुत ही गंभीर रूप इन्होंने दिखाया है प्रेम का। इसके अलावा व्याकुल भी, आवेगात्मक भी, मतलब इन्होंने हर टाइप से मतलब प्रेम का रूप हमारे सामने प्रकट किया है अपने काव्य में। इसके अलावा देखिए रसों का भी इन्होंने बहुत ही सटीक प्रयोग किया है अपनी रचनाओं में। भावनाओं का अत्यंत गहराई है, भावनाओं में बहुत ज़्यादा गहराई है जो कि इन्होंने लिखा है, क्योंकि प्रेम से रिलेटेड इन्होंने लिखा है तो गहराई तो होगी। इसके अलावा देखिए कविता में लाक्षणिकता, वैयक्तिक व्याविद्यता के साथ अलंकारों का भी कुशल प्रयोग किया गया है। मतलब कि यहाँ पे इन सभी गुणों का प्रयोग करते हुए भी अलंकारों का प्रयोग किया गया है। इसके अलावा देखिए काव्य कला में सहजता के साथ सात वचन वक्रता का अद्भुत मेल इन्होंने किया है और भाषा परिष्कृत और साहित्य ब्रज है, मतलब साहित्यिक ब्रज भाषा का इन्होंने प्रयोग किया है और बहुत ही सहजता के साथ इन्होंने मतलब वचन और वक्रता, मतलब कि जो वचन होते हैं और बातें जो होती हैं, दोनों को इन्होंने बहुत अच्छे तरीके से इन्होंने मेल किया है अपनी रचनाओं में। देखिए यदि हम बात करें इन घनानंद घनानंद की रचनाओं की, तो घनानंद की रचनाओं में प्रेम की पीड़ा भाव प्रकट होते हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि सुजान नाम की स्त्री से इनको प्रेम था, तो वियोग उनसे मिला इनको, उनको लगता था कि सुजान ने इनके साथ बे, बेवफाई की है तो वही प्रेम की पीड़ा और भाव इनकी रचना में हमको देखने को मिलता है। जो घनानंद की जो प्रमुख रचना है वो सुजान हित है। इसमें टोटल 507 पद हैं। इसके अलावा देखिए हम बात करें इनकी अन्य रचनाओं की जो कि प्रमुख हैं, जैसे कि घनानंद कवित, सुजान हित, दोबारा से लिखा गया है, सुजान हित प्रबंध, कृपाकंद, वियोग बेला, आनंद घनजू के कवित, इश्कलता, जमुना रस, आनंद घन की पदावली, प्रति प्रवास, जमुना जल, रस केली बलि, सुजान विनोद, वृंदावन सती सारे इनकी रचनाएँ हैं जो कि फ़ेमस हुई। इसके देखिए, घनानंद तो रीतिकाल के रीतिमुक्त काव्य धारा के प्रमुख कवि के रूप में जाने जाते हैं। आपने अपनी रचनाओं व पदों में सुजान शब्द का उल्लेख बहुत ही प्रेम पूर्ण ढंग से किया मतलब यहाँ बताया गया है कि घनानंद जी ने अपनी रचनाओं में सुजान जो नाम है उसका बहुत ही प्रेम मतलब प्रकट करने के लिए, दिखाने के लिए प्रयोग किया है। इसके बाद देखिए, घनानंद रीतिकालीन रीतिमुक्त काव्य धारा के शीर्ष पुरुष हैं, क्योंकि इन्होंने रीतिकाल में रीतिमुक्त काव्य धारा के अंतर्गत इन्होंने रचनाएँ की हैं, इसलिए ये बहुत ही महान यहाँ पे लेखक हैं। हिंदी साहित्य में ये प्रेम की पीर के कवि के रूप में प्रसिद्ध हैं मतलब कि प्रेम की पीर इनको कहा जाता है, क्योंकि इन्होंने प्रेम के बारे में लिखा है बहुत ज़्यादा इसी वजह से। इनका साहित्य कई संवेदनात्मक व शैल्पिक विशेषताओं को धारण करता है मतलब कि इन्होंने शैलियों के साथ साथ इन्होंने संवेदना को भी दिखाया है अपनी रचनाओं में। इसके अलावा देखिए, यदि हम संवेदनात्मक इनकी विशेषताओं की बात करें तो जो इनका काव्य है वो गहरी अनुभूतियों का काव्य है। इनकी अनुभूति कृतम नहीं बल्कि स्व अर्जित अनुभव से युक्त, क्योंकि इन्होंने आर्टिफिशियल इन्होंने कुछ नहीं लिखा है, जो इन्होंने खुद से अनुभव किया, जो इनको अनुभव मिला सुजान के द्वारा, उन सबको ही इन्होंने अपनी रचनाओं में लिखा है। देखिए, इसी संदर्भ में दिनकर जी क्या लिखते हैं कि दूसरों के लिए किराए पर आँसू बहाने वालों के बीच यह एक ऐसे कवि हैं जो सचमुच अपनी पीड़ा में ही रो रहा है। मतलब कि इन्होंने कृत्रिम यहाँ पे कुछ भी नहीं लिखा है, जो उनके साथ सचमुच में हुआ, जो उन्होंने पीड़ा सहन की है, वही सब इन्होंने अपनी रचनाओं में लिखा है। घनानंद मूलतः वियोग के कवि हैं, क्योंकि उन्होंने वियोग फेस किया था तो इसलिए उन्होंने वियोग के बारे में लिखा। सुजान के प्रति जो इन्होंने वियोग भोगा है, वह इनके काव्य का मूल भाव है। मतलब कि जो सु, सुजान के प्रति जो इन्हें बेवफाई मिली थी या जो इन्हें वियोग मिला था, वही इनके काव्य का मूल भाव है या मूल भावार्थ है। देखिए, शुक्ल ने क्या कहा है, ये वियोग श्रृंगार के प्रधान कवि हैं कि जो विंगार सॉरी जो वियोग श्रृंगार रस होता है उसके ये बहुत ही प्रधान कवि हैं, क्योंकि इन्होंने इसके बारे में बहुत अच्छे से लिखा है अपनी रचनाओं में। देखिए, इसके अलावा इनका जो श्रृंगार वर्णन है वह अत्यंत गहरा है, एकनिष्ठता से युक्त है, बहुत ही गहरा इन्होंने लिखा है, सिर्फ़ वियोग पर ही इन्होंने लिखा है।
सुजान के रूप, सौंदर्य, लज्जा, व्यवहार आदि का अत्यंत मार्मिकता के साथ इन्होंने अंकन किया है। इनका जो लौकिक प्रेम है, वो वर्णन अंत में अलौकिक रूप प्राप्त कर लेता है। सुजान के प्रति जो लौकिक प्रेम था, वह कृष्ण राधा के प्रति अलौकिक स्तर पर व्यक्त होने लगा था। वे क्या सोचते थे कि जब मैं इससे प्यार प्रेम करता हूँ तो हमारा जो प्रेम है, वो कि कृष्ण राधा के समान ही है, ऐसा सोचते थे घनानंद जी। तो इस बारे में इन्होंने क्या कहा था? मेरी रूप अघादे राधे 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 राधे, तेरी मिलवे को ब्रजमोहन बहुत जतन है साधे। मतलब ये बता रहे हैं कि तुझसे मिलने के लिए मैंने बहुत सारे जतन किए हैं मेरे राधे मतलब इस सबसे वो सुजान को कह के बुलाते हैं अपनी रचनाओं में। हम आगे बात करें इनके शिल्पगत या फिर जो शिल्प शैली इनकी थी उसके बारे में। देखिए, ब्रज सहित लगभग सभी कवियों ने ब्रज को अरबी, फारसी व अन्य स्थानीय शब्दावली से मिक्स करके लिखा था। वहीं घनानंद ने शुद्ध ब्रज का प्रयोग किया है। यह शुद्धता शब्द निर्माण व चयन के स्तर पर भी है। शब्दों, शब्द शक्तियों के प्रयोग की दृष्टि से घनानंद का जो काव्य है, वो बहुत ज़्यादा ही उत्कृष्ट है। लक्षणा व व्यंजना का बहुत ही स्ट्रिक व सादा प्रयोग इन्होंने किया है। इसके अलावा इन्होंने मुहावरों व लोकोक्तियों का भी प्रयोग किया है। इसके अलावा देखिए, घनानंद ने अलंकारों का प्रयोग अन्य रीतिकालीन कवियों की भांति चमत्कार पर प्रदर्शन करने हेतु नहीं, बल्कि अपने भाव भावों को व्यक्त करने हेतु किया है। मतलब इन्होंने ये नहीं चाहा कि जो यदि अलंकारों का प्रयोग कर रहे हैं तो वो इसलिए कर रहे हैं कि औरों को मतलब ऐसा दिखाना है अपनी रचनाओं में कि भाई चमत्कार टाइप से मैं लिख रहा हूँ, नहीं, बल्कि इन्होंने अपने भावों को व्यक्त करने के अलंकारों का प्रयोग किया था। तो एक तरीके से हम देखें तो घनानंद जी जो हैं वो यहाँ संवेदना व शिल्प दोनों स्तरों पर प्रयोगशीलता, सहजता व मौलिकता के दर्शन हमको कराते हैं या मौलिकता के दर्शन हमको होते हैं इनकी रचनाओं में। यदि हम बात करें इनकी भाषा शैली की तो घनानंद के काव्य की जो भाषा है वो सहज, सरल, मधुर, सरस और सरस और ब्रज भाषा है। रंग का भाषा पर पूर्ण अधिकार है। सॉरी, रस होगा। रस का भाषा पर पूरा अधिकार है। यदि हम देखें तो घनानंद की रचनाओं में हमको मुख्य तौर पर श्रृंगार रस का प्रयोग देखने को मिलता है। घनानंद ने श्रृंगार रस के दोनों प्रकार संयोग श्रृंगार और वियोग श्रृंगार का प्रयोग अपनी काव्य रचनाओं में पदों में किया है। यहाँ पे कहने का मतलब क्या है कि श्रृंगार रस के दो प्रकार होते हैं, संयोग श्रृंगार और वियोग श्रृंगार। तो इन्होंने दोनों ही श्रृंगार रसों का प्रयोग किया है अपनी रचनाओं व पदों में।
घनानंद ने सबसे अधिक अपने काव्य में वियोग श्रृंगार का ही प्रयोग किया है, क्योंकि उन्होंने सबसे ज़्यादा यहाँ पे वियोग को दिखाया है कि किस प्रकार वो अलग हो जाते हैं सुजान से और कैसे कैसे उन्होंने पीड़ा को सहन किया है। तो देखिए, यदि हम बात करें इनकी मृत्यु की तो अलग अलग मत बताए जाते हैं इनकी मृत्यु को लेके। तो दो मत दिए गए हैं इनकी मृत्यु को लेकर। तो पहला मत जो है वो क्या मानते हैं कि उनकी मृत्यु वृंदावन में नादिर शाह के आक्रमण के दौरान हुई थी, लेकिन कुछ विद्वानों ने इस बात को नहीं माना है, इस बात का उन्होंने खंडन किया है। वो क्या, दूसरे मत वाले क्या मानते हैं कि जब वृंदावन में अब्दुल शाह दुरानी ने आक्रमण किया था, तब उसी आक्रमण में आक्रमण में उनकी मृत्यु हो गई थी। सन, सॉरी, सन यहाँ पे संवत में दिया गया है 1817 में इनकी मृत्यु मानी जाती है। तो ये हमने किया आज घनानंद का जीवन परिचय, जिसमें कि हमने जाना कि कि उनकी मृत्यु हुई थी, इसको भी लेकर वहाँ पे अपवाद है, दो दो मत दिए गए हैं, मैंने आपको दोनों बता दिए। उसके अलावा हमने बात की इनकी भाषा शैली के बारे में, तो भाषा वही इनकी सहज सरल मधुर सरस ब्रज भाषा थी। इन्होंने श्रृंगार रस का बहुत ही अच्छा प्रयोग किया है और साथ में इन्होंने वियोग रस का भी प्रयोग किया था। इसके अलावा इन्होंने संवेदना व शिल्प दोनों ही बातों पर इन्होंने बहुत अच्छे से फोकस किया है अपनी रचनाओं में। इसके अलावा देखिए हमने बात की इनकी रचनाओं की, जिसमें कि सुजानित जो है वो उनकी प्रमुख रचना है, जिसमें कि टोटल 507 पद हैं। इसके अलावा मैंने आपको ये सारी रचनाएं भी बताई जो इनकी प्रमुख थी। इसके अलावा देखिए हमने बात की इनकी काव्य विशेषता की, कि इनकी काव्य की क्या क्या विशेषताएं थी, कि इन्होंने प्रेम की पीड़ा अनुभव की तो वही इन्होंने लिखा अपनी रचनाओं में। रसों का भी बहुत ही अच्छा प्रयोग किया था इन्होंने, अलंकारों का भी प्रयोग किया है। जो इनकी साहित्य की भाषा थी वो वो ब्रज भाषा थी। इसके अलावा देखिए हमें बताया गया है कि कैसे मतलब एक सुजान नाम की स्त्री थी, जिन जिन से इन्हें बहुत ही अटूट प्रेम हो गया था, लेकिन ये एक बार ये इन्होंने ये कुछ बेअदबी कर, कर बैठे थे बादशाह के दरबार में, तो इसी कारण बादशाह ने इनको अपने दरबार से निकाल दिया था। तो वहीं से घनानंद जी को लगा कि ये सुजान ने इनके साथ बे बेवफाई की है, तो ये बहुत ज़्यादा दुखी हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा निराश हो जाते हैं और इसी कारण ये वृंदावन चले जाते हैं। और वहाँ पे जाके एक भक्त के रूप में वहाँ पे अपना जीवन यापन करने लगते हैं, लेकिन ये इसको सुजान को भूल नहीं पाते हैं और इसी कारण की सारी रचनाओं में हमको सुजान नाम देखने को मिलता है। और ये वियोग रस के प्रमुख कवि हैं, क्योंकि इन्होंने सुजान से जो वियोग मिला था उसको लेके इन्होंने अपनी सारी रचनाएं की हैं। तो आज हमने किया घनानंद का जीवन परिचय। आई होप कि आपको समझ में आया होगा। अगर आपको समझ में आ रहा है मेरा कंटेंट, यदि आपको ज़रा सी भी हेल्प मिल रही है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks everyone, thanks for watching.